नमस्कार दोस्तों, Kalyani IAS Academy में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज से हम हमारे प्रथम प्रश्न पत्र के खंड आ की तीसरी यूनिट को प्रारंभ करने वाले हैं। पहली दो यूनिट हमने पढ़ ली हैं। पहली यूनिट के अंतर्गत हमने प्राचीन इतिहास का अध्ययन किया था, दूसरी यूनिट के अंतर्गत हम लोगों ने मध्यकालीन इतिहास का अध्ययन किया था और अब हम तीसरी यूनिट के अंतर्गत आधुनिक इतिहास का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम तीसरी यूनिट के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक समाहित हैं, किन-किन टॉपिकों का आपको कहां तक अध्ययन करना है, इसका इस पर विचार या परिचर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम आयोग द्वारा दिए गए सिलेबस को देख लेते हैं, फिर उसके बाद हम हमारा टॉपिक स्टार्ट करेंगे। तो इकाई तीन के अंतर्गत आखिर आयोग ने क्या-क्या सिलेबस समाहित किया है। तो पहले पॉइंट में ब्रिटिश उपनिवेश के प्रति भारतीयों की प्रतिक्रिया और प्रतिक्रिया के स्वरूप कृषक और आदिवासी दोनों के विद्रोहों को समाहित किया है। क्योंकि पिछले वीडियो में या दूसरी यूनिट के आखिरी लेक्चर में हमने देखा था कि ब्रिटिश नीतियों के द्वारा भारतीय समाज पर या भारतीय लोगों पर, चाहे उसमें किसान हो, चाहे मजदूर हो, चाहे जमींदार हो, सभी पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। बहुत सा, उनके कारण बहुत सारी प्रक्रिया भी हुई थी, प्रतिक्रियाएं भी हुई थी। जैसे कि बहुत सारे कृषक विद्रोह उभर कर सामने आए थे, बहुत सारी जनजातियों के द्वारा अपने हितों की रक्षा के लिए विद्रोह हुए थे। तो आपको पहले टॉपिक के अंतर्गत जनजातियों के द्वारा किए गए विद्रोह या आदिवासियों के द्वारा किए गए विद्रोह और कृषकों के द्वारा किए गए विद्रोह का अध्ययन करना है। फिर दूसरे टॉपिक के अंतर्गत आपको मध्य प्रदेश, सॉरी, प्रथम स्वतंत्रता आंदोलन या प्रथम स्वतंत्रता संग्राम, जिसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, उसका अध्ययन करना है। तीसरे टॉपिक में भारतीय पुनर्जागरण, भारतीय पुनर्जागरण क्या था, इसके सहयोगकर्ता कौन-कौन थे, भारतीय पुनर्जागरण में किन-किन महापुरुषों ने योगदान दिया था, उसके साथ ही साथ राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन क्या कौन-कौन से थे, इसने किस तरीके से भारत को स्वतंत्रता दिलाई और इनके नेतृत्वकर्ता कौन-कौन थे, इनके विषय में आपको विस्तार पूर्वक अध्ययन करना है। फिर इसके बाद आपको गणतंत्र के रूप में भारत का उदय कैसे हुआ, मतलब मध्यकालीन इतिहास के बाद भारत की स्वतंत्रता और स्वतंत्रता के बाद तक का इतिहास आपको इसके अंतर्गत पढ़ना है। आपको जैसे ही स्वतंत्रता मिलती है, फिर उसके बाद गणतंत्र के रूप में भारत का कैसे उदय होता है, कैसे राज्यों का पुनर्गठन होता है, कैसे मध्य प्रदेश का गठन हुआ और स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात जो प्रमुख घटनाक्रम थे, जैसे कि चीन का भारत पर आक्रमण हुआ या चीन के साथ भारत का युद्ध हुआ, पाकिस्तान के साथ भारत का युद्ध हुआ, तो इन सभी को आपको इसके अंतर्गत अध्ययन करना है। तो क्लियर हुआ, ये आपका सिलेबस है जिसके अंतर्गत आपको चार टॉपिक रखे गए हैं।
पहले टॉपिक में आपको जनजातीय और कृषक विद्रोह का अध्ययन करना है, दूसरे टॉपिक में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तीसरा टॉपिक थोड़ा बड़ा हो जाता है जिसमें भारतीय पुनर्जागरण के साथ साथ राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन और इसके नेतृत्वकर्ताओं का अध्ययन करना है। फिर उसके बाद गणतंत्र के रूप में भारत का कैसे उदय हुआ, राज्यों का कैसे पुनर्गठन हुआ, मध्य प्रदेश का कैसे गठन हुआ और साथ ही साथ स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारत में क्या-क्या घटनाक्रम घटित हुए, उन सभी का आपको विस्तारपूर्वक अध्ययन करना है। आपको याद दिला दूं कि तीसरी यूनिट का महत्व भी उतना ही है जितना कि पहली यूनिट का है, जितना कि दूसरी यूनिट का है, क्योंकि इस यूनिट से भी 30 नंबर के प्रश्न पूछे जाने हैं, जिसमें 3 प्रश्न 3 नंबर के, 2 प्रश्न 5 नंबर के और एक प्रश्न आपका 11 नंबर का रहेगा। जो 3 नंबर के प्रश्न रहेंगे वो आपको 10 शब्द या एक लाइन में लिखने हैं। जो आपके 5 नंबर के प्रश्न रहेंगे उनको आपको 50 से 50 शब्दों में लिखना है, जिसकी लिमिट जो है 5 से 6 लाइन रहेगी। और जो आपके 11 नंबर के प्रश्न हैं उन्हें आपको 200 शब्दों में लिखना है। तो ठीक है, चलिए इसी फॉर्मेट के आधार पर हम स्टार्ट करते हैं हमारी पहली यूनिट। तो सबसे पहले हम पहला टॉपिक देखते हैं जिसमें ब्रिटिश शासन के प्रति भारतीयों की प्रतिक्रिया समाहित है। तो ब्रिटिश, मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में दूसरी यूनिट के अंतर्गत बताया था कि ब्रिटिश नीति के द्वारा भारत पर किस प्रकार से प्रभाव पड़े थे। ब्रिटिश नीतियों ने भारत में बहुत सारे आमूलचूल परिवर्तन किए थे, चाहे वह राजनीतिक क्षेत्र हो, चाहे वह सामाजिक क्षेत्र हो और चाहे वह आर्थिक क्षेत्र हो। जैसे कि नवीन भूराजस्व नीति लेकर आए थे। 3 भूराजस्व नीतियों का हमने विस्तारपूर्वक अध्ययन भी किया था, जैसे कि जमींदारी स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था थी, महालदारी व्यवस्था थी, रैयतवाड़ी व्यवस्था थी। तो इसके द्वारा कृषकों का शोषण बहुत ज़्यादा किया गया। फिर कृषि का वाणिज्यीकरण किया गया, जिसके आधार पर जो खाद्यान्न फसलें उगा रहे थे किसान, अब वो खाद्यान्न फसलों की जगह नकदी फसलों की ओर प्रेरित हुए, जिससे उनके शोषण को बढ़ोतरी मिली। उसके बाद उन्होंने विऔद्योगिकरण को बढ़ावा दिया, जिससे भारत के जो कुटीर उद्योग थे, जो शिल्प उद्योग थे, जो हथकरघा उद्योग थे, उन सभी का पतन प्रारंभ हो गया। ऐसे ही रेलवे का विकास किया, जिसके द्वारा इन्होंने जो भी छोटी-मोटी आंदोलन हुआ करते थे उन्हें, उन्हें निर्ममतापूर्वक दबाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। तो इन सभी प्रक्रियाओं के द्वारा भारत में बहुत सारे आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक परिवर्तन हुए। साथ ही साथ इन्होंने सैनिक क्षेत्रों में भी क्या किया, हस्तक्षेप किया। सैनिक क्षेत्रों में भी भेदभाव की नीति अपनाई। साथ ही साथ जनजातीय क्षेत्रों या जनजातीय क्षेत्रों के जो जंगल क्षेत्र हैं इनमें भी हस्तक्षेप किया। इन्होंने जंगल अधिनियम लागू किए, जिसके द्वारा जो आदिवासी लोग थे उनके अधिकार छिन गए। आदिवासी लोगों का भी बहुत ज़्यादा शोषण किया। तो इनकी नीतियों के द्वारा जनजातीय लोगों का और कृषक व्यक्तियों का बहुत अधिक शोषण हुआ और इसी शोषण के प्रतिक्रिया स्वरूप बहुत सारे आंदोलन भी हुए। इन्हीं नीतियों के द्वारा जो भारत था वह इंग्लैंड का औपनिवेशिक बन गया।
भारत पर इंग्लैंड शासन करने लगा और इसी के परिणाम स्वरूप भारत में बहुत सारे आंदोलन, बहुत सारे विद्रोह और बहुत सारे सैनिक विप्लव हुए, जिनको हम आगे देखते हैं। तो सबसे पहले हम अध्ययन करेंगे जनजातीय विद्रोहों का या जनजातीय आंदोलन का, कि जनजातियों के द्वारा कौन-कौन से आंदोलन किए गए। तो दोस्तों, मैंने आपको बताया है कि जो ब्रिटिश शासन की नीतियां थीं उनसे जिस तरीके से किसान और आम जन प्रेरित हो रहे थे या प्रभावित हो रहे थे, उसी तरीके से जनजातीय आदिवासी लोग भी प्रभावित हो रहे थे। चूंकि जनजातीय जो होते हैं या आदिवासी लोग जो होते हैं वो साधारण समाज से थोड़े हटके रहते हैं, वो जंगलों में निवास करते हैं, उनके रीति रिवाज, रहन सहन, वेशभूषा सब कुछ थोड़ा सा हटके होती है। उनका धर्म भी थोड़ा हिंदू धर्म से हटकर होता है। ईसाई मिशनरियों ने या ब्रिटिश वासियों ने या अंग्रेजों ने इनके मूल क्षेत्रों पर अधिकार किया, अधिग्रहण किया। जंगल अधिनियम बनाकर इनके जो भी स्वामित्व जंगलों पर हुआ करता था उसे छीन लिया। साथ ही साथ ब्रिटिश सरकार के द्वारा और ब्रिटिश सरकार के साथ साथ जमींदारों द्वारा भी, बड़े-बड़े जमींदारों या भूमिपतियों द्वारा भी आदिवासियों का शोषण किया जाता रहा। तो जैसे ही इनका शोषण हुआ और इनमें कोई एक व्यक्ति जो कि एक क्रांतिकारी नेतृत्व वाला होता था वो जैसे ही उभरा, तो यहाँ पर अलग-अलग समुदाय, अलग-अलग कबीलों द्वारा, अलग-अलग जनजातियों द्वारा अलग-अलग समय पर बहुत सारे आंदोलन हुए और यही आंदोलन आदिवासी या जनजातीय या नागरिक विद्रोह के नाम से जाने गए। तो यदि हम जितने भी अलग-अलग समय पर अलग-अलग जनजातियों द्वारा आंदोलन किए गए, यदि हम इनका मुख्य कारण देखें तो सभी जनजातियों में लगभग लगभग एक से ही कारण विद्यमान होते हैं। हाँ, थोड़े बहुत कारण अलग होते हैं, हाँ, इनके आंदोलन का स्वरूप अलग होता है, इनके आंदोलन करने का समय अलग होता है, लेकिन इनके पीछे जो कारण जिम्मेदार थे वो लगभग एक से ही होते हैं। तो यदि आपसे पूछा जाए प्रश्न समग्र रूप से कि आदिवासी आंदोलनों का मुख्यतः कारण क्या था, तो आपको हर जनजाति का कारण याद करने की जरूरत नहीं है। फिर आप एक समग्र रूप से उसका अध्ययन करेंगे और समग्र रूप से लिखेंगे कि जनजातीय जितने भी आंदोलन हुए हैं उनकी पृष्ठभूमि अलग थी, उनका समय अलग था, लेकिन उनके पीछे जो कारण थे वो लगभग समान थे। कौन-कौन से थे हम देख लेते हैं। तो उन कारणों को हम राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक दृष्टि से बांटकर देखते हैं। राजनीतिक दृष्टि से देखें तो जो जनजातीय उत्पाद थे, जहां से जनजातीय अपना उत्पादन करते थे, जो कि जंगल क्षेत्र होते थे, तो ब्रिटिश सरकार ने जंगल अधिनियम बनाकर जंगली क्षेत्रों पर अपनी निगाहें गड़ाना चालू कर दिया। इससे जनजातीय लोगों को लगा, या जनजातीय व्यक्ति, आदिवासी व्यक्तियों को लगा कि इससे उनके अधिकार छिन जाएंगे। साथ ही साथ इन अधिनियमों के द्वारा उन्हें उनके मूल अधिकारों से वंचित कर दिया गया, साथ ही साथ उनका शोषण किया गया, जिससे उनमें आक्रोश की भावना ने जन्म लिया और जो आगे चलकर विद्रोह का कारण बनी। साथ ही साथ जमींदार, महाजन तथा ठेकेदारों, ठेकेदारों द्वारा भी आदिवासियों का जमकर शोषण किया गया। इनके द्वारा इन्हें बंधुआ मजदूर बनाकर बेगारी इनसे मजदूर कराई गई।
जिससे लोगों में आक्रोश उत्पन्न हुआ और उसने विद्रोह का रूप धारण कर लिया। आर्थिक कारण की बात करें तो खूंटकट्टी प्रथा। खूंटकट्टी प्रथा यह मुंडा जनजातियों में प्रचलित होती है। खूंटकट्टी प्रथा के अंतर्गत मुंडा जनजाति सामूहिक रूप से कृषि करते हैं, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इस खूंटकट्टी प्रथा को समाप्त कर कर जो निजी स्वामित्व है, निजी स्वामित्व की अवधारणा को अपना लिया और वह भूमि निजी लोगों के स्वामित्व में देने लगी, जिसके कारण जो मुंडा जनजाति थी वह उसमें विद्रोह पनप गया और उसने ब्रिटिश सरकार के प्रति विद्रोह कर दिया। इसके साथ ही जनजातियों को अनुबंध श्रमिक के रूप में बहला फुसलाकर एक जगह से दूसरे जगह चाय के बागानों में ले जाया गया। चाय के बागानों में उन्हें चाय के खेतों में काम करने के नाम से ले जाया गया, लेकिन वहां पर ले जाकर उनसे सफाई, किसकी सफाई? गंदगी की सफाई का काम किया गया, करवाया गया, जिससे उनकी आत्मसम्मान को ठेस पहुंचा और इसने ही आगे जाकर आक्रोश का रूप धारण कर लिया। साथ ही साथ शराब पर आबकारी शुल्क लगाया गया। यह जो चावल से शराब बनाते थे उस पर रोक लगा दी गई, उस पर टैक्स लगाया गया, उस पर अधिक से अधिक राजस्व वसूला गया। तो इसके कारण भी जनजातियों में क्या हुआ, आक्रोश की भावना ने जन्म लिया। अंग्रेजों द्वारा जनजातीय लोगों से बेगारी मजदूरी कराई गई। बेगारी आ, काम करवाना क्या कहलाता है, अर्थात उन्हें भत्ता या आमदनी ना देकर फ्री में ही उनसे काम कराना, अर्थात उन्हें कर्जीला बनाकर उनसे मुफ्त में ही काम कराते रहना बेगारी मजदूरी कहलाती है। तो इन सभी के कारण क्या हुआ, आक्रोश की भावना ने जन्म लिया और आगे चलकर यह अलग-अलग जनजातियों द्वारा अलग-अलग समय पर बहुत सारे विद्रोह के रूप में सामने आए। यदि हम सामाजिक कारण की बात करते हैं तो ब्रिटिश शासन की भू राजस्व व्यवस्था तथा प्रशासनिक व्यवस्था। भू राजस्व व्यवस्था से अधिक से अधिक लगान वसूल किया गया। जो जनजातियां कृषि करती थीं उनसे अधिक से अधिक लगान वसूल किया गया। जो जनजातियां बेगारी करती थीं उनसे भी बेगारी लगान वसूल किया गया, जिससे क्या हुआ, उनमें आक्रोश की भावना जन्म ली। प्रशासनिक व्यवस्था इस तरीके की होती थी कि उन्हें जो जनजातीय लोगों लोग थे उनके लिए शोषण का शिकार बनाया जाता था, उनका शोषण अधिक से अधिक किया जाता था, उन्हें न्याय नहीं मिलता था। औपनिवेशिक व्यवस्था में शामिल कर, कर लिया गया, जिसके कारण क्या हुआ, उनका शोषण हुआ और उनमें आक्रोश की भावना ने जन्म लिया और इसी आक्रोश की भावना ने आगे चलकर जनजातीय विद्रोहों को जन्म दिया। सांस्कृतिक कारणों की बात करें तो 1813 अधिनियम के द्वारा ब्रिटिश सरकार ने यूरोप वासियों के लिए भारत का मार्केट पूरा खोल दिया था। तो उसी समय ईसाई मिशनरी भी भारत में आए, धर्म प्रचार करने के लिए आए और उन्होंने सबसे पहले टारगेट किसको किया, उन्होंने टारगेट किया जनजातियों को। जनजातियों का धर्म अंतरण कराया गया, जनजातियों के सांस्कृतिक धार्मिक क्षेत्रों में हस्तक्षेप किया गया, जिससे आदिवासियों की जो आंतरिक भावना थी, धार्मिक भावना थी, सम्मान की भावना थी, उसको ठेस पहुंची और उस ठेस के कारण उन्होंने आंदोलन का स्वरूप धारण कर लिया, जगह-जगह पर आंदोलन किए। तो इस तरीके के कारण थे सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक, जिसके आधार पर जनजातीय विद्रोहों ने जनजातीय विद्रोह का रूप धारण किया। अब हम बात कर लेते हैं इन विद्रोहों का स्वरूप कैसा था।
तो दोस्तों, सभी जनजातीय अथवा आदिवासी आंदोलनों की पृष्ठभूमि तो एक समान थी। पृष्ठभूमि एक समान मतलब कारण लगभग लगभग समान थे, या तो उनके अधिकारों को छीना गया था, या उनके धर्मों में हस्तक्षेप किया गया था, या फिर उनकी जो प्रथाएं थीं उसमें हस्तक्षेप किया गया था, या फिर उनकी शराब बनाने की प्रथा को या उनके सरदारों को नीचा दिखाने के कारणों से ये विद्रोह हुए थे। तो पृष्ठभूमि तो लगभग सभी की समान थी, किंतु आंदोलन समय और उनके द्वारा उठाए गए मुद्दे, पर्याप्त मुद्दे, उन सभी में क्या थी, भिन्नता थी। अलग-अलग समय पर हुए थे और अलग-अलग मुद्दों के आधार पर हुए थे। तो चलिए हम समझ लेते हैं इन जनजातीय विद्रोहों को। तो इन जनजातीय विद्रोहों को मुख्यतः उनकी, अ, मुद्दों के आधार पर और समय के आधार पर दो भागों में बांट देते हैं। एक होता है मसीहावादी दृष्टिकोण वाले जनजातीय विद्रोह और दूसरे होते हैं राष्ट्रवादी दृष्टिकोण वाले, उम, जनजातीय विद्रोह। तो विद्रोहों के स्वरूप को हमने दो भागों में बांटा, एक समय के आधार पर, और समय के आधार पर क्या हो जाएंगे, प्रथम चरण में 18 से 19वीं सदी तक जो भी आंदोलन चलाएगा, जो भी विद्रोह हुए उन्हें रखा गया, और दूसरा चरण में 20वीं शताब्दी के बाद जितने भी जनजातीय आदिवासी विद्रोह हुए उन्हें रखा गया। जो 18वीं और 19वीं सदी में हुए थे उन्हें मसीहावादी दृष्टिकोण में कहा जाता था। क्या कहा जाता था? मसीहावादी दृष्टिकोण। और इसके अंतर्गत कौन-कौन से विद्रोह आते हैं? तो इसके अंतर्गत सन्यासी विद्रोह, संथाल विद्रोह, कोल विद्रोह और मुंडा विद्रोह आते हैं। और यदि हम द्वितीय चरण की बात करते हैं जो कि 20वीं सदी के आसपास चलाए गए थे, 20वीं सदी के आसपास हुए थे, उन्हें हम राष्ट्रवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत रखते हैं। और राष्ट्रवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत ताना भगत आंदोलन, रंपा विद्रोह और नौसेना विद्रोह को समाहित करते हैं। यदि हम बात करें 20वीं सदी के जनजातीय विद्रोह, तो इन्हें बीसवीं सदी के पहले जो जनजातीय विद्रोह थे उन्हें मसीहावादी दृष्टिकोण कहा जाता था। क्यों? क्योंकि इस समय तक राष्ट्रीय भावना का विकास नहीं हुआ था। इस समय जनजाति अपने अधिकारों के लिए अपने लिए लड़ रही थीं, अलग-अलग कबीलों के आधार पर लड़ रही थीं। और इसकी भरपाई वो लोग किसके माध्यम से करते हैं? धार्मिक अंधविश्वासों के माध्यम से करते हैं। जबकि 20वीं सदी के बाद जो राष्ट्रवादी विद्रोह हुए थे, जो आदिवासी विद्रोह थे, उन्होंने राष्ट्रवादी विद्रोह का रूप धारण कर लिया था। यह व्यापक क्षेत्र में फैल गए थे, अर्थात इनका जो, अ, उद्देश्य था वो दूरदृष्टि से प्रेरित था। तो इस तरीके से दोनों दृष्टिकोणों के विद्रोह थे। चलिए हम एक-एक विद्रोह का अध्ययन करते हैं कि वह विद्रोह कौन सा था, कहां पर हुआ था और इसके महत्व क्या थे। विद्रोह के परिणाम और महत्व, उससे पहले हम देख लेते हैं कि विद्रोह के परिणाम और महत्व क्या-क्या है। विद्रोह के परिणाम और महत्व, तो जो जनजातीय विद्रोह हो रहे थे, आदिवासी विद्रोह हो रहे थे, इनका वास्तव में परिणाम क्या निकल के आया, इनका आखिर महत्व क्या हुआ, उसको हम समझ लेते हैं। तो जनजातियों में भी एकता की भावना का विकास हुआ। इससे पहले क्या हो रहा था, जो जनजातीय थी, जनजातीय समुदाय अपने कबीले के आधार पर ही अपना हक प्राप्त करने के लिए आंदोलन किया करते थे, विद्रोह किया करते थे। लेकिन जैसे ये विद्रोह हुए, उनको लगा कि नहीं, जिस तरीके से हमारे अधिकार हैं उसी तरीके से दूसरी जनजातियों के भी अधिकार हैं।
इससे क्या हुआ, उन सभी में एकता की भावना का विकास हुआ और आगे चलकर यही विद्रोह राष्ट्रीय आंदोलन का रूप धारण कर लेते हैं। परंपरागत और स्थानीय विद्रोह की परंपरा स्थाप-, स्थापित हुई। अर्थात अब परंपरागत रूप से स्थानीय आधार पर विद्रोहों की परंपरा प्रारंभ हो गई। हर लोग, हर जनजाति अपने हक के लिए, अपने लिए आंदोलन करने लगी, विद्रोह करने लगी। साथ ही साथ औपनिवेशिक के विरुद्ध संघर्ष की अभिव्यक्ति हुई। इससे पहले जनजातियां मानती थीं कि जो ब्रिटिश सरकार है वो उनकी भलाई के लिए कार्य कर रही है, या फिर जो भी उनका शोषण हो रहा है जमींदार कर रहे हैं, उन शोषणों से आगे चलकर ब्रिटिश सरकार उन्हें निजात दिला देगी। अर्थात उनकी जो राष्ट्रभक्ति थी, जो भक्ति की भावना थी, वो ब्रिटिश सरकार के प्रति असीम थी। लेकिन बाद में क्या हुआ, उपनिवेश का उनके सामने असली चेहरा सामने आ गया कि उनका शोषण जमींदार तो कर रहे हैं, लेकिन जमींदार तो सिर्फ एक साधन है। वास्तव में उनका शोषण ब्रिटिश सरकार कर रही है और जिन्होंने भारत को उपनिवेश बनाया हुआ है। तो उपनिवेश के विरुद्ध क्या होने लगता है, धीरे धीरे संघर्ष होने लगते हैं, विद्रोह होने लगते हैं। जन विद्रोहों की मजबूत कड़ी के रूप में महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है और आगे जाकर यह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के रूप में प्रज्वलित होता है। सल्वर्टाइन विचारधारा का विकास होता है। सल्वर्टाइन, सवाल्टाइन विचारधारा क्या होती है? तो ऐसी विचारधारा जिसमें ऐसे विषयों को जानने का, जानने पर महत्व दिया जाता है जो अनसुलझे होते हैं, जिन्हें जानने के लिए कोई सोर्स प्राप्त नहीं होते। हम बोलते हैं ना, कुछ ऐसे विषय हैं जो अनसुलझे हैं, अनदेखे हैं, तो उनको जानने की विचारधारा अब क्या हो जाती है, पैदा हो जाती है। इन विद्रोहों की चरम परा-, पराकाष्ठा एवं परिणाम स्वरूप अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के रूप में हमें दिखाई देती है। इन्हीं विद्रोहों के द्वारा आगे चलकर एक महान विद्रोह होता है, एक महान क्रांति होती है, जिसे भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के नाम से जाना जाता है। विद्रोह की कमियां क्या थीं, हम उनको भी देख लेते हैं कि जो जनजातीय विद्रोह थे आखिर ये असफल क्यों हुए, क्यों इन्हें ब्रिटिश सरकार द्वारा समय-समय पर दबा दिया गया। तो इनकी कमियों की बात करें तो बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि इन विद्रोहों में राजनीतिक और सामाजिक विकल्प का अभाव था। जो जनजातीय विद्रोह हो रहे थे वह स्टार्टिंग में अपने कबीले के हितों के लिए लड़ा, लड़े जा रहे थे। इनमें कोई ऐसी राजनीतिक विचारधारा नहीं थी और इनमें कोई ऐसा सामाजिक विकल्प नहीं था कि हमें समाज को सुदृढ़ करना है, हमें ब्रिटिश सरकार को जड़ से उखाड़ के फेंकना है, ऐसी कोई विचारधारा नहीं थी। वो तो चाहते थे कि हमारा शोषण जो जमींदार कर रहे हैं, हम पर जो अधिक से अधिक टैक्स लगाया जा रहा है, हमसे जो राजस्व वसूला जा रहा है, वह कम से कम हो। तो इस समय क्या था, राजनीतिक और सामाजिक विकल्प ना होने के कारण वह विद्रोह बहुत तीव्र गति से उत्पन्न होते थे और अचानक से शांत हो जाया करते थे।
दूरदृष्टि और भविष्यगत रणनीति का अभाव था। यह विद्रोह अल्पकालिक दृष्टि से लड़े जाते थे। मान लीजिए किसी से चावल की शराब बनाना प्रतिबंध कर दिया या उस पर टैक्स बढ़ा दिया तो जनजातीय विद्रोह भड़क गए। उन्होंने बोला नहीं, आप हमारी शराब पर कैसे प्रतिबंध लगा सकते हैं। किसी की खूंटकट्टी प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया तो जनजातीय विद्रोह उफन गए। अब जनजातीय विद्रोह में होता क्या था कि ये विद्रोह बहुत ही हिंसात्मक तरीके से लड़े जाते थे और हिंसात्मक तरीके से कोई भी, आप इतिहास उठाकर देख लीजिए, कोई भी विद्रोह किया गया हो वो ज़्यादा देर तक नहीं चलता है। और यदि किसी विद्रोह में दीर्घकालिक रणनीति ना हो, दीर्घकालिक उद्देश्य ना हो, तो वह जल्दी ही निर्मम तरीके से दबा लिए जाते हैं। तो इनमें भी क्या था, दूरदृष्टि का अभाव था, भविष्यगत रणनीति का अभाव था, परंपरागत हथियारों पर निर्भर थे। ये जब संघर्ष करते थे तो ये हंसिया, कुल्हाड़ी और छुरों, तलवारों से इनसे ही विद्रोह किया करते थे, जबकि ब्रिटिश सरकार के पास नवीन किस्म की बंदूकें हुआ करती थीं, जिससे इन विद्रोहों को निर्ममतापूर्वक सही समय पर दबा लिया जाता था, जल्दी दबा दिया जाता था। अंग्रेजों के शोषणकारी स्वरूप का पहचान ना होना। जनजाति प्रारंभ में जो ब्रिटिश सरकार थी उसके शोषणात्मक जो रवैया था उसको पहचान नहीं पाई। वो तो ये समझती थी कि जो ये जमींदार हैं वही हमारा शोषण कर रहे हैं, ब्रिटिश सरकार हमारा शोषण नहीं कर रही है। बहुत बाद में 20वीं सदी के बाद उनको समझ में आता है कि नहीं, हमारा शोषण जमींदार तो सिर्फ एक साधन थे, उसका माध्यम थे, इनका शोषण का जो तरीका था वो तो ब्रिटिश सरकार का ही था। हमारा वास्तव में शोषण ब्रिटिश सरकार कर रही है, ना कि जमींदार। इनमें राष्ट्रीय नेतृत्व का अभाव था, क्योंकि ये जो भी विद्रोह हुए ये स्थानीय स्तर पर हुए, छोटे स्तर पर हुए और अपने कबीले के आधार पर हुए। इनमें राष्ट्रीय भावना जैसी कोई भी भावना नहीं थी, इनमें एक दूसरे कबीले का समर्थन जैसी कोई भावना नहीं थी। वह तो अपने हितों के लिए लड़ते थे और अपने हित पूर्ण हो जाने के कारण स्वतः ही शांत हो जाया करते थे। अंग्रेजों द्वारा बर्बरतापूर्वक उनका दमन किया गया। जैसे ही ये हिंसात्मक रूप धारण करते थे, बहुत प्रभावकारी होते थे, उसी तरीके से ब्रिटिश सरकार भी निर्ममतापूर्वक इन आंदोलनों को, इन विद्रोहों को दबा दिया करती थी। तो तात्कालिक कारणों से ये प्रभावित थे क्योंकि इनमें दीर्घकालिक योजना का अभाव था। उपरोक्त कमियों के बावजूद ये जनजातीय विद्रोह किसी साम्राज्यवादी शक्ति के विरुद्ध एक परंपरागत या स्थानीय स्तर पर विद्रोह का उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। और दोस्तों ठीक है, ये विद्रोह असफल जरूर हुए, समय समय पर इन्हें दबा लिया गया, निर्ममतापूर्वक दबाया गया, लेकिन आगे चलकर जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के रूप में एक महान विद्रोह हमारे सामने आता है, जो स्वतंत्रता की आग प्रज्वलित करता है, उसकी यदि पृष्ठभूमि देखें तो उसकी पृष्ठभूमि तैयार करने का श्रेय इन जनजातीय विद्रोहों को ही जाता है। तो इस तरीके से यदि आपसे जनजातीय विद्रोह पूछे जाते हैं 200 नंबर में, 200 शब्दों में, 11 नंबर में, तो आप लिख सकते हैं कि जनजातीय विद्रोहों के कारण क्या थे, इनका स्वरूप कैसा था, इनके महत्व क्या थे और इनमें क्या-क्या कमियां थीं। एक तो इस तरीके से प्रश्न बनेगा और दूसरा प्रश्न बन सकता है पर्टिकुलर जनजाति से, जनजातीय विद्रोह से, कि मुंडा विद्रोह क्या था, बुंदेलखंड विद्रोह, बुंदेला विद्रोह क्या था, भील विद्रोह क्या था। तो इस तरीके से अलग-अलग विद्रोह भी बन सकते हैं। तो चलिए जो जनजातियों के द्वारा अलग-अलग समय पर अलग-अलग विद्रोह किए गए उनको हम समझ लेते हैं। तो इन विद्रोहों को समझने के लिए हम इसे वर्गीकरण करके देखते हैं। तो यह विद्रोह तीन स्थानों के आधार पर देखे जाते हैं। पहला होता है पूर्वी भारत या बंगाल के विद्रोह, जो पूर्वी भारत और बंगाल में किए गए थे वह विद्रोह। दूसरे भाग में हम पश्चिम भारत के विद्रोहों को रखते हैं और तीसरे भाग में हम दक्षिण भारत के विद्रोहों को रखते हैं। यदि हम पूर्वी भारत या बंगाल के विद्रोह की बात करें तो इसमें सन्यासी विद्रोह, संथाल विद्रोह, कोल विद्रोह, अहोम विद्रोह, मुंडा विद्रोह, खासी विद्रोह, पागलपंथी विद्रोह और फराजी विद्रोह को समाहित करते हैं। कौन-कौन से आते हैं? संथाल आता है, सन्यासी आता है, कोल आता है, अहोम आता है, मुंडा आता है, खासी आता है, पागलपंथी और फराजी विद्रोह समाहित किए जाते हैं। पश्चिम भारत के विद्रोह की बात करें तो इसमें रामोशी विद्रोह, कच्छ विद्रोह, भील विद्रोह, सूरत का नमक आंदोलन और गडकरी विद्रोह समाहित किए जाते हैं। और यदि हम दक्षिण भारत के विद्रोह की बात करें तो इसमें विजयनगर के राजा का विद्रोह, बेलूपंथी का विद्रोह, बुंदेला विद्रोह और पाड़ेगारों का विद्रोह समाहित होता है। तो विद्रोह बहुत सारे हैं, लेकिन इन सभी विद्रोहों को आपका न, आपको नहीं पढ़ना है। इसमें से जो महत्वपूर्ण है, जहां से प्रश्न पूछे की संभावना सबसे ज्यादा होती है, जहां से प्रश्न पूछे जाते हैं, हम सिर्फ उन्हीं विद्रोहों का अध्ययन करेंगे, क्योंकि बहुत सारे विद्रोह हो जाते हैं। आप यदि विद्रोह में ही फंसे रहेंगे तो आप आगे का सिलेबस कवर नहीं कर पाएंगे। तो इसमें जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है उन विद्रोहों का हम अध्ययन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं सन्यासी विद्रोह को, जो 1770 से 1820 ईस्वी तक चला था। सन्यासी विद्रोह भारतीय इतिहास में ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध लड़ा गया जनजातियों का पहला विद्रोह था। यदि विद्रोह की बात करें तो सबसे पहले जो विद्रोह ने जन्म लिया था वह विद्रोह सन्यासी विद्रोह था। इसके क्षेत्र की बात करें तो यह विद्रोह ने जन्म लिया था बंगाल क्षेत्र में। तो यह विद्रोह कहाँ हुआ था? बंगाल में हुआ था। इसके प्रमुख नेता थे जो इसका नेतृत्वकर्ता कर रहे थे वह गिरी संप्रदाय के सन्यासी थे। किसके थे? गिरी संप्रदाय के सन्यासी। और गिरी संप्रदाय किनका था? शंकराचार्य का था। कारण तो कारण बहुत सारे थे, जैसे कि पहला था अर्थव्यवस्था की शुरुआत, जो एक नई अर्थव्यवस्था की इन्होंने शुरुआत की थी अंग्रेजों ने। उसके कारण किसानों का, मजदूरों का, कश्तकारों का बहुत ज़्यादा शोषण हो रहा था। इसके द्वारा बंगाल के जमींदार, जमींदारों द्वारा कृषक, शिल्पियों की स्थिति क्या हो गई थी? दयनीय हो गई थी। इन शोषणों के द्वारा ब्रिटिश सरकार भी शोषण किया करती थी, जमींदार भी शोषण करते थे, जिससे कृषक और जो शिल्पी थे उनकी स्थिति कैसी हो गई थी? दयनीय हो गई थी। बंगाल में पड़े 1770 ईस्वी के भीषण अकाल, यह भी बहुत महत्वपूर्ण कारण था, क्योंकि इस समय भीषण अकाल पड़ने के कारण किसानों की स्थिति दयनीय हो गई थी। उनको खाने के लाले पड़ गए थे, उनके पास खाने के लिए खाद्यान्न नहीं था। और उसी समय कंपनियों के पदाधिकारियों की कठोरता को देखकर लोगों में आक्रोश की भावना ने जन्म ले लिया।
क्योंकि जो ब्रिटिश अधिकारी होते थे, आपके पास भले ही अकाल पड़ा हो, भले ही आपके पास खाद्यान्न ना हो, उन्होंने जो राजस्व की दर निर्धारित की है वह तो वह वसूलते थे, वह निर्ममतापूर्वक वसूलते थे, जिसके कारण लोगों में या बंगाल के लोगों में क्या हो गया, आक्रोश की भावना ने जन्म लिया। उसी समय तीर्थ स्थलों की यात्रा पर लगे प्रतिबंध। ब्रिटिश सरकार ने तीर्थ यात्राओं पर प्रतिबंध लगा दिया। इससे दुखी होकर शंकराचार्य के जो अनुयायी थे, जो कि गिरी संप्रदाय से संबंधित थे, उन्होंने आंदोलन या विद्रोह की चिंगारी फूंक डाली और विद्रोह प्रारंभ कर दिया। स्वरूप देखें यदि विद्रोह का, तो सन्यासी लोगों ने जनता के साथ मिलकर अन्याय के विरुद्ध लड़ने की परंपरा को बनाए रखा। और कोई भी जनजातीय विद्रोह, आप ध्यान रखिएगा, एक ऐसे थे, हिंसात्मक रूप से किए जाते थे, परंपरागत हथियारों के रूप में लड़े जाते थे। इसमें सबसे पहले कंपनियों की कोठियों तथा कोषों पर आक्रमण किया गया, उन्हें लूटा गया, उन्हें जला दिया गया। इस आंदोलन में बेदखल कौन-कौन से लोग शामिल थे? तो बेदखल किसान, विघटित सिपाही, सत्ताच्युत जमींदार तथा धार्मिक नेता, ये सभी शामिल थे। आंदोलन ने बलपूर्वक धन वसूला और अंग्रेजी फैक्ट्रियों से लूटपाट की और साथ ही साथ उन्हें नुकसान पहुंचाया। तो इसका स्वरूप कैसा था? इसका स्वरूप था हिंसात्मक, अर्थात इन्होंने हिंसात्मक रूप से लूटमार की और अपने अधिकारों को छीना। आंदोलन का दमन, जब इस आंदोलन ने अपने भयावह रूप धारण कर लिया, सरकार को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचाई, ब्रिटिश सरकार से बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचाई, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया, तो ब्रिटिश सरकार ने वारेन हेस्टिंग को भेजा और वारेन हेस्टिंग ने इस विद्रोह को दबाने के लिए दमन का सहारा लिया और 1820 तक इस आंदोलन को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। तो दोस्तों, यदि आपसे सन्यासी विद्रोह पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए यह विद्रोह कब हुआ था, कहाँ हुआ था, किन ने इनका नेतृत्व किया था, इसका स्वरूप कैसा था और इसका दमन कैसे हुआ। ये प्रश्न आपसे यदि 11 नंबर में पूछा जाए तब भी आप इसको पूर्ण कर सकते हैं, 5 नंबर में पूछा जाए तब भी बहुत अच्छे से लिख सकते हैं, और यदि 3 नंबर में पूछा जाए तब भी आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं। 3 नंबर में पूछा जाएगा तो आप क्या लिखेंगे? 3 नंबर में आप लिखेंगे कहाँ हुआ था, कब हुआ था, किसके द्वारा किया गया और भारत का पहला विद्रोह था। 5 नंबर में पूछा जाता है तो आप स्टार्टिंग में लिखेंगे, यहाँ का स्वरूप नहीं लिखेंगे और सिर्फ दमन लिखेंगे। लेकिन यदि आपसे 11 नंबर में पूछा जाता है तो आपको आंदोलन का स्वरूप भी लिखना होगा। चलिए ध्यान रखिएगा, जो सन्यासी विद्रोह है इसका उल्लेख कहां पर मिलता है? तो इसका उल्लेख बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के उपन्यास आनंद मठ में मिलता है। किसमें मिलता है? आनंद मठ में मिलता है। ये प्रीलिम्स की दृष्टि से याद कर लीजिए और मेंस की दृष्टि से 3 नंबर में भी पूछा जा सकता है कि सन्यासी विद्रोह का उल्लेख कहां पर मिलता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब हम बात कर लेते हैं कोल विद्रोह की। कोल विद्रोह कब हुआ था? तो यह है 1831 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1831 ईस्वी में। किसके द्वारा किया गया था? कोलों के द्वारा किया गया था। कहां पर किया गया था? तो छोटा नागपुर का क्षेत्र। इसका क्षेत्र क्या था? छोटा नागपुर का था। इसके प्रमुख नेता बुद्धो भगत और गंगा नारायण थे। कौन-कौन थे? बुद्धो भगत थे और गंगा नारायण थे। यहां पर मैं आपको बता दूं कि कोल किन्हें कहा जाता था। कोल कौन से लोग कहलाते थे? तो जो छोटा नागपुर क्षेत्र में कुछ जनजातियां हैं जिसके अंतर्गत मुंडा, ओरांव और हो जनजाति आती है, इन सभी को समग्र रूप से क्या कहा जाता था? कोल कहा जाता था। कहां पर निवास करती थी? छोटा नागपुर के क्षेत्र में निवास करती थी। कारण देख लेते हैं कि कोल विद्रोह का कारण क्या था। सबसे पहले कारण था अठारह सौ बाईस ईस्वी में ब्रिटिश सरकार द्वारा चावल से बनने वाली शराब पर क्या उत्पाद शुल्क को बढ़ा दिया। इन्होंने उत्पाद शुल्क लगाया और उसको बढ़ा दिया, जिससे जनजातीय लोगों में आक्रोश हो गया। क्योंकि जनजातीय लोगों में शराब पीने की प्रथा लगातार चलती रहती है, वो अपने मनोरंजन के रूप में या दैनिक जीवन में शराब का उपयोग करते हैं। और जब ब्रिटिश सरकार ने इस पर उत्पाद शुल्क बढ़ा दिया तो उनके लिए खर्चा बढ़ गया, उनके पास पैसे वैसे ही नहीं हुआ करते थे। अब शराब बनाने के लिए जो भी टैक्स चुकाना पड़ता था, जो भी अलग से राजस्व चुकाना पड़ता था, वो कहाँ से चुकाएं? तो इसके प्रति जनजातीय लोगों में क्या आक्रोश की भावना ने जन्म लिया। साथ ही साथ अंग्रेजों द्वारा जो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लागू की गई थी उससे भी आदिवासियों में असंतोष हो गया था। जो भी आदिवासी कृषि करते थे, अब वह कृषि आदिवासियों के हाथों से छीनकर जमींदारों के हाथों में चली गई। भूस्वामी अब जमींदार हो गए थे और जमींदार अब उसका राजस्व निर्धारण करने लगे थे, उनसे राजस्व वसूलने लगे थे, जिससे भी जनजातियों में क्या हो गया, आक्रोश की भावना ने जन्म लिया। ब्रिटिश सरकार द्वारा कोलों की भूमि को छीनकर मुस्लिम कृषकों और सिक्कों को दे दिया गया, जिससे कोल जनजातियों में या कोल क्षेत्र में निवास करने वाले लोगों में विद्रोह की भावना उमड़ पड़ी। आंदोलन का स्वरूप देख लेते हैं कि जो कोल विद्रोह था उसका स्वरूप कैसा था। तो 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोलों को कोलों ने कई विदेशी अथवा बाहर के लोगों को या तो जला दिया या उनकी हत्या कर दी। अर्थात इसका भी स्वरूप कैसा था, हिंसात्मक था। इसमें बुद्धो भगत के द्वारा एक सेना गठित की गई और उन लोगों ने जो विदेशी व्यक्ति थे, जो अंग्रेज थे, उनको क्या करा, या तो मार डाला या जला दिया गया या उनकी हत्या कर दी गई। साथ ही साथ मकानों मकानों तथा कचहरियों को भी जला दिया गया। ब्रिटिश सरकार ने इस विद्रोह को कठोरतापूर्वक दमन किया। क्यों? क्योंकि यह विद्रोह बहुत ही हिंसात्मक रूप धारण किए हुए था। ब्रिटिश सरकार को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा रहा था, उनके लोगों को बहुत ज़्यादा क्षति पहुंचा रहा था। इसलिए ब्रिटिश सरकार ने भी इस विद्रोह को निर्ममतापूर्वक कुचलने का ठान लिया था। यह विद्रोह रुक रुक कर 1848 ईस्वी तक चलता रहा। कभी शांत हो जाता, फिर भड़क जाता, फिर शांत हो जाता, फिर भड़क जाता और एक दीर्घकालिक तथा विस्तृत सैन्य अभियान के पश्चात ही इसे शांतिपूर्वक स्थाप शांत किया गया। अर्थात यह विद्रोह बहुत लंबे समय तक चलता रहा और इसे शांत करने के लिए, इस विद्रोह को खत्म करने के लिए बहुत रणनीति ब्रिटिश सरकार को अपनानी पड़ी थी। इसके बाद हम बात करते हैं संथाल विद्रोह की। संथाल विद्रोह 1855 ईस्वी से 1856 ईस्वी तक चला था, एक वर्ष तक चलता रहा था।
क्षेत्र क्या था? तो दमन ए कोह का क्षेत्र था। दमन ए कोह तीन नंबर में पूछा जा सकता है, दमन ए कोह, तो आपको ध्यान रखना है दमन ए कोह के अंतर्गत क्या आता है। तो दमन ए कोह के अंतर्गत बिहार, झारखंड, बंगाल की वीरभूमि, मुंगेर, हजारीबाग तथा भागलपुर वाला क्षेत्र आता है। इसके प्रमुख नेता सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव थे। कौन कौन थे? सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव। ये इसके नेतृत्वकर्ता थे, इस आंदोलन के नेतृत्वकर्ता थे। विशेष क्या था? यह आदिवासियों के विद्रोह में सबसे आक्रामक विद्रोह था। संथाल विद्रोह पिछले वर्षों में पूछा भी जा चुका है, मुंडा विद्रोह भी पूछा जा चुका है, तो आपको ध्यान रखना है संथाल विद्रोह दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में भी पूछा जा सकता है। तो किसके द्वारा किया गया था? सिद्धू, कान्हू, चांद और भैरव के द्वारा किया गया था। कहां पर किया गया था? दमन कोह क्षेत्र में किया गया था। और यह क्या था? आदिवासी विद्रोह में सबसे आक्रामक विद्रोह था, सबसे ज्यादा भयावह था। इसके कारण क्या थे? विद्रोह का प्रमुख कारण था सत्रह सौ तिरानवे में स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के द्वारा क्या हुआ था? जो संथाल थे, संथाल क्षेत्र में निवास करने वाली जनजाति थी, उनकी जमीनें छिन गईं। साथ ही साथ महाजनों का बढ़ता शोषण, महाजनों द्वारा उनका लगातार शोषण किया गया, शोषण की मात्रा बढ़ती गई और शोषण के द्वारा उनमें उधार की समस्या भी बढ़ती गई और वो कर्जीले हो गए, बंधुआ मजदूर बनकर रह गए। साथ ही साथ पुलिस का बढ़ता हुआ भ्रष्टाचार, संथालों की गरीबी और अंग्रेजी अदालतों के सही तरीके से उन्हें न्याय न मिलने के कारण इनमें आक्रोश ने जन्म लिया और उन्होंने विद्रोह कर दिया। ब्रिटिश सरकार के प्रति विद्रोह की आग फूंक दी। स्वरूप क्या था? तो संथालों ने भूमि कर अधिकारियों से दुर्व्यवहार, महाजनों के बढ़ते शोषण और पुलिस के दमन तथा साहूकारों की वसूलियों के विरुद्ध अपना रोष प्रकट किया और रोष प्रकट करने के साथ ही विद्रोह की चिंगारी फूंक दी। और इस विद्रोह का जो नेतृत्व था, दो नेता कर रहे थे, एक सिद्धू और कान्हू। इन्होंने भागन, भगना जो डीह, भगना डीह ग्राम है, इसमें एक सभा बुलाई, एक जन आंदोलन की सभा बुलाई। उस सभा में आम लोगों ने और जन संथाल लोगों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया और उसी आम सभा में सिद्धू और कान्हू ने ठाकुर देव का आदेश सुनाया। उन्होंने कहा कि अब हमें ब्रिटिश सरकार को जड़ से उखाड़ फेंकना है। ध्यान रखिएगा, ये जो संथाल थे, पहले ये सोचते थे कि उनकी जो भी समस्याएं हैं उनका निराकरण स्वतः ही हो जाएगा या अंग्रेज सरकार उनका निराकरण धीरे-धीरे करके कर देगी, उनकी समस्याओं का निराकरण कर देगी। लेकिन जब उनको लगा कि ब्रिटिश सरकार तो उनके शोषण को बढ़ावा दे रही है, उनके साथ जो व्यवहार है वो बहुत गंदा तरीके से कर रही है, तो उन्होंने अब आंदोलन और विद्रोह करने की ठान ली और 1855 में उन्होंने विद्रोह कर दिया। किसके नेतृत्व में? सिद्धू कान्हू, सिद्धू कान्हू, चांद और भैरव के नेतृत्व में।
विदेशियों का राज्य समाप्त करने के लिए विद्रोह का निर्णय लिया गया और विद्रोहियों ने महाजनों एवं जमींदारों पर हमला बोला और उनके मकान जला डाले। Police railway station, police station, railway station, डाक ढोने वाली गाड़ियां, इन सभी को क्या कर दिया गया, लूट लिया गया या फिर जला दिया गया। ब्रिटिश सरकार इन विद्रोहात्मक कार्रवाइयों से घबरा गई थी, बहुत ज़्यादा घबरा गई और उसने भी दमनपूर्वक इसे दबाने का निर्णय लिया। कलकत्ता में मेजर बरो को भेजा। मेजर बरो के नेतृत्व में एक सेना की एक टुकड़ी भेजी जिसका संथालों ने वीरतापूर्वक सामना किया। तो एलन बरो के नेतृत्व में अंग्रेजों की टुकड़ी आई और संथाल विद्रोह चल ही रहा था, तो संथालों के सैनिक और अंग्रेजी सैनिकों के बीच में झड़प हुई और संथालों ने इनका वीरतापूर्वक क्या किया, सामना किया। किंतु जो जनजातीय आंदोलन चल रहे थे, मैं आपको बता रहा हूं, जो जनजातीय विद्रोह थे वो किससे लड़े जाते थे? तीर कमानों के द्वारा, कुल्हाड़ी हंसियों के द्वारा लड़े जाते थे। तो यह आंदोलन या यह विद्रोह दीर्घ समय तक नहीं चल पाया और अंग्रेज ने इसे निर्ममतापूर्वक दबा दिया। जब 1855 ईस्वी की बात आई तो 1855 में अंग्रेजों ने सिद्धू को और 1856 में कान्हू को पकड़कर मरवा डाला और जैसे ही इनको मरवाया और यह आंदोलन धीरे-धीरे समाप्त हो गया। तो जहां पर यह आंदोलन बहुत बर्बरतापूर्वक आगे बढ़ा, उसको उसी तरीके से बर्बर-, बर्बरतापूर्वक दबा दिया गया। संथाल विद्रोह ने, संथाल विद्रोह समाप्त भले ही हो गया था, लेकिन इसने ब्रिटिश शासन को, ब्रिटिश शासन को यह एहसास करवा दिया था कि अब आदिवासी अंग्रेजों के शोषण के प्रति जागरूक हो गए हैं। आदिवासियों को पता चल गया है कि अब उनका जो शोषण कर रहे हैं वो जमींदार तो कर ही रहे हैं, लेकिन जमींदारों को शोषण करने के लिए उकसा कौन रहा है? ब्रिटिश सरकार उकसा रही है। तथा सरकार ने संथाल जनजातियों की समस्याओं को, समस्याओं की ओर ध्यान देना ही पड़ेगा। अर्थात उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि अब सरकार के लिए, ब्रिटिश सरकार के लिए जनजातियों की समस्याओं को ध्यान में रखना होगा, उनके लिए अच्छे कार्य करने होंगे, क्योंकि अब हमें पता चल गया है कि हमारा शोषण वास्तव में जमींदार नहीं ब्रिटिश सरकार कर रहे हैं। और इस विद्रोह के बाद सरकार ने संथाल परगना को जिला बनाया। और आरजी मजूमदार इसी के तहत कहते हैं कि संथाल विद्रोह जहां आर्थिक कारणों से उत्पन्न हुआ था, किंतु शीघ्र ही इसका उद्देश्य विदेशी शासन को खत्म करने का हो गया था। पहले ये हुआ तो था भूराजस्व नीति के द्वारा चालू, लेकिन धीरे-धीरे इसने धीरे-धीरे बहुत बड़ा स्वरूप धारण कर लिया और इसका मूल उद्देश्य आगे जाकर ब्रिटिश सरकार को जड़ से खत्म करने का हो गया था। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर आंदोलन देखे, और भी जनजातीय आंदोलन बचे हुए हैं, लेकिन ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए इसे हमने दो भागों में देखा रखा है। अगले जो जनजातीय आंदोलन बचे हुए हैं उन्हें हम अगली वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों बने रहिए, हम मिलते हैं अगली वीडियो में अगले जनजातीय आंदोलनों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।